इटावा में नेता जी मुलायम सिंग यादव की भावी और सपा अध्यक्ष अकिलेश यादव की ताई समुद्रा देवी का निधन हो गया 84 साल की उम्र में उन्होंने अंतिम सांस ली उनका निधन शैनिवार सुबह करीब 3 बजे हुआ वो पिछले काफी समय से बिमार चल रही थी और सैफ़ाई मेडिकल कोलेज में उनका इलाज चल रहा था समुद्रा देवी मुलायम सिंग यादव के बड़े भाई रतन सिंग यादव की पतनी थी समुद्रा देवी की निधन की खबर सुनते ही पूरे सैफ़ाई परिवार में शोग पसर गया अखिलेश यादव ने भी अपने शैनिवार के सभी कारिक्रम रद कर दिये उनका पुर्वांचल दोरा था जिसे रद कर दिया गया अखिलेश यादव पतनी डिंपल और परिवार के साथ सैफ़ाई पहुँच गए वहीं चाचा शियुपाल भी परिवार समित सैफ़ाई पहुँचे इस मौके पर परिवार के सभी सदस्य मौझूद रहे समुद्रा देवी मुलाईम सिंग यादव के सबसे बड़े भाई रतन सिंग यादव की पतनी थी और पुर्व संसद धर्मेंदर यादव की दादी थी समुद्रा देवी पिछले काफी समय से बिमार चल रही थी जिसके बाद उन्हें इलाज के लिए सेफ़ाई के अस्पताल में भरती कराया गया था